ओम शांति। आज 24 सितंबर 2021 है। आज के अव्यक्त इशारों में बाबा हमें बाप की अव्यक्त पालना का रिटर्न हम कैसे दे सकते हैं उस बारे में बता रहे हैं। हम सभी का बाप दादा दोनों से ही बहुत प्यार है, इसलिए ही शिव बाबा की शिक्षाओं को ग्रहण करते हुए ब्रह्मा बाबा के समान बनने का हम पुरुषार्थ कर रहे हैं। तो इस पुरुषार्थ को सहज करने के लिए आइए जानते हैं हम आज के Avyakt Ishare. जैसे ब्रह्मा बाप विदेही स्थिति द्वारा कर्मातीत बन अव्यक्त बने, तो अव्यक्त ब्रह्मा की विशेष पालना के पात्र हो, इसलिए अव्यक्त पालना का रिस्पॉन्ड विदेही बनकर दो। सेवा और स्थिति का बैलेंस रखो। आज के Avyakt Ishare जितने ही सरल और छोटे हैं, उतना ही उसकी गुह्यता में हम अगर जाएं तो सारा ही इसके अंदर हमारी पढ़ाई का सार समाया हुआ है। हम सब ने ब्राह्मण जन्म लिया, हम में से अधिकतर ब्राह्मण तब बने जब ब्रह्मा बाबा अव्यक्त हो गए। अर्थात हमारी माँ, पिता तो निराकार है ही सदा से, लेकिन हमारी माँ ब्रह्मा भी अव्यक्त हैं। तो निराकार और अव्यक्त माता पिता के हम बच्चे, हमारे अंदर साकारी स्मृति नहीं होनी चाहिए। या तो हम निराकार अवस्था बाप समान या ब्रह्मा बाबा के समान अव्यक्त स्थिति का अनुभव हमारा हो, तभी हम सच्चे रूप से उन माता पिता के संतान अपने आप को कह सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं। इसीलिए जब जन्म ही अलौकिक है, जन्म ही अव्यक्त के द्वारा है, तो हमारी स्थिति भी नेचुरल अव्यक्त हो। इसलिए बाबा ने कहा उस पालना का रिटर्न हमें विदेही बनकर के देना है। इसी के द्वारा हम सहज कर्मातीत अवस्था को पा सकेंगे। दूसरा बाबा ने कहा सेवा और स्थिति का बैलेंस रखना है। अगर हम इन दो शब्दों को देखें तो स्थिति हमारी कैसे बनती है? स्थिति बनती है ज्ञान, योग और उसकी धारणा से, और सेवा हमारा आखिरी सब्जेक्ट है ही। अर्थात सेवा और स्थिति के बैलेंस में हमारे चारों ही सब्जेक्ट का बैलेंस समा गया। अगर कोई बच्चा स्कूल में पढ़ते हुए दो सब्जेक्ट्स में बिल्कुल टॉप करे, एक में थोड़ा ठीक ठाक और एक में फेल हो जाए, तो भी वो आगे क्लास में प्रमोट नहीं हो सकता।
आज हम देखते हैं सेवा प्रधानता बहुत हो गई है। हर कोई चलते ही ज्ञान में चाहता है मुझे कोई सेवा मिल जाए, लेकिन सेवा भी किस आधार से होगी? सेवा हमारी वाचा से नहीं, लेकिन वाचा के साथ हम जो वाइब्रेशंस दे रहे हैं, हमारे बोल में कितना अनुभव समाया हुआ है जो कि हमारी स्थिति से बनता है, उस आधार से होगी। और स्थिति बनाए लेकिन सेवा के क्षेत्र पर ना आए तो ये भी हमारा एक सब्जेक्ट की कमी हो गई। इसलिए चारों ही सब्जेक्ट का बैलेंस अर्थात स्थिति बना के स्थिति द्वारा सेवा, तभी हम फुल पास अर्थात कर्मातीत का ताज हमको मिल सकता है। तो इन्हीं बातों को आज हम ध्यान में रख करके इस बैलेंस को चेक करेंगे और इम्प्रूव करने का अभ्यास करेंगे। ओम शांति।